Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Neo World Tech. दोस्तों मेरा नाम है नवीन और आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी कैंडिडेट्स के लिए। दोस्तों अगर आपका सपना है एयरपोर्ट में नौकरी करने का, सिलेक्शन पाने का, तो आप सभी के लिए गुड न्यूज है, क्योंकि दोस्तों एयर इंडिया की तरफ से आ चुकी है एयरपोर्ट की नई वैकेंसी, जो कि केवल 10वीं पास कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है। तो दोस्तों अगर आप 10वीं क्लास पास है तो आप सभी के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है अगर आपका सपना है एयरपोर्ट में जॉब करने का। तो दोस्तों सरकारी एयरलाइन से Air India air transport service है, जिसके माध्यम से आप जो है सीधी भर्ती के माध्यम से सिलेक्शन पा सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं एयर इंडिया की तरफ से ये बिल्कुल सीधी भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जिसकी कंप्लीट जानकारी हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों यहां पर अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं पूरी की पूरी लिस्ट यहां पर है। यहां पर आपका इंटरव्यू कब होगा, एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहां से डाउनलोड करने हैं, कैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म को भर करके कहां पर आपको जमा कराना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में लेके जाने हैं, किस तरीके से इस वैकेंसी का सिलेक्शन का प्रोसेस होने वाला है, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, सैलरी आपको क्या मिलेगी, आपको जॉब क्या करनी होगी, सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। रोजाना इसी प्रकार गवर्नमेंट जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो सीधा आपको ऑफिशियल वेबसाइट की ओर लेके चलते हैं। दोस्तों ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसा कि आप देख सकते हैं tipsworldbuzz.xyz। दोस्तों यहाँ पर आपको रोजाना गवर्नमेंट जॉब की जानकारी सबसे पहले दी जाती है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की जॉब हो चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब हो। सबसे पहले आप जो है गवर्नमेंट जॉब की अपडेट यहां से ले सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। 10वीं पास से लेकर के 12वीं पास, ग्रेजुएट पास सभी कैंडिडेट्स के लिए भर्तियों की अपडेट यहां पर सबसे पहले दी जाती है। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले जैसा कि आप देख सकते हैं एयर इंडिया की तरफ से ही भर्ती निकाली जा रही है। Air India air transport services limited यानी कि AIATSL की तरफ से रिक्रूटमेंट है, जो कि इस साल 2023 की नई भर्ती है। नोटिफिकेशन दोस्तों इसका जारी हो चुका है और यहां पर आप देख सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट पे ये वैकेंसी निकाली गई है। तो यहां पर जो नंबर 1 वैकेंसी है वो आप देख सकते हैं कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी है, टोटल 11 पोस्ट है। वहीं यहाँ पर जो सेकंड नंबर की वैकेंसी है वो जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की है, 25 वैकेंसी है। और यहाँ पर थर्ड नंबर की जो वैकेंसी है utility agent and ramp driver की वैकेंसी है, टोटल 7 वैकेंसी है। वहीं हैंडी वुमेन की वैकेंसी भी है, यानी कि लड़कों के साथ साथ लड़कियां भी अप्लाई कर सकती है, मेल फीमेल कैंडिडेट्स के लिए आप वैकेंसी है। और यहाँ पर हैंडीमैन की वैकेंसी भी है, 36 वैकेंसी है, ठीक है। और यहाँ पर बात करते हैं और भी अदर वैकेंसी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि हैंडीमैन की क्लीनर की वैकेंसी भी है जो कि 20 वैकेंसी है, ड्यूटी ऑफिसर की वैकेंसी है जो कि 6 वैकेंसी है, जूनियर ऑफिसर टेक्निकल की वैकेंसी है जो कि 4 वैकेंसी है, और जूनियर ऑफिसर पैसेंजर की वैकेंसी है जो कि 12 वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी की बात की जाए तो 166 पोस्ट यहां पर रिलीज कर दी गई है।
वहीं दोस्तों ये जो वैकेंसी है इसका अप्लाई करने का जो मोड है वो केवल आपका वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू रहेगा, यानी कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म और जो भी जरूरी डॉक्यूमेंट्स है उनकी फोटोकॉपी के साथ में आपको इंटरव्यू के समय पेश होना होगा। वहां पर आपको डॉक्यूमेंट्स भी जमा कराने हैं और आपका इंटरव्यू भी देना है। इंटरव्यू बहुत ही आसानी से यहाँ पर लिया जाता है। आप अगर 10वीं पास है तो 100% जाइएगा यहाँ पर, ठीक है। कोई भी ज्यादा टेंशन नहीं है, कोई ज्यादा आपसे डिफिकल्ट सवाल नहीं पूछा जाएगा, आपको 100% ये जॉब मिल जाएगी अगर आप जाते हैं तो, ठीक है। वही दोस्तों अप्लाई करने का जो प्रोसेस रहेगा वॉक इन इंटरव्यू रहेगा। ऑल इंडिया के कैंडिडेट जो है मेल और फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन का प्रोसेस आप देख सकते हैं। कुछ पोस्ट है जैसा कि हैंडीमैन और हैंडी वुमेन के लिए आपका जो है नॉर्मली फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होगा, जिसमें आपकी वेट लिफ्टिंग होगी, रनिंग होगी, ठीक है। इसकी आपको थोड़ी सी तैयारी करनी है, अगर नहीं भी करते हैं तब भी आप वहां पर क्वालिफाइड कर जाएंगे, ठीक है। बहुत ज्यादा आपको समय मिलता है दौड़ के लिए भी, और बहुत ही नॉर्मल आपकी रनिंग होती है और वेट भी बहुत ही लाइट आपको उठाने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद फाइनली आपका इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो ये रहेगा सिलेक्शन का प्रोसेस। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर सैलरी कितनी मिल रही है। तो 17,500 से लेकर के 32,200 रुपए पर मंथ आपको यहाँ पर सैलरी मिलेगी। तो सैलरी जो है आपको काफी अच्छी मिल रही है। वहीं दोस्तों बात की जाए कि यहाँ पर एज लिमिट क्या रखी गई है, तो मिनिमम एज जो है 18 साल है, मैक्सिमम जो है 50 साल है। तो दोस्तों अगर आपकी एज है 18 से 50 तो अप्लाई कीजिएगा। एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर अदर्स जो जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 500 रुपए एप्लीकेशन फीस है, जो कि आपको डिमांड ड्राफ्ट यानी कि डीडी के द्वारा करना होगा। वहीं दोस्तों एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है, फ्री में आप अप्लाई कर सकते हैं। बात की जाए क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर केवल 10वीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो 10वीं पास के लिए भी वैकेंसी है, और अगर आप 12th पास है तो आपके लिए भी अदर पोस्ट पे वैकेंसी है, मतलब 10वीं 12वीं सभी के लिए वैकेंसी है, ठीक है। इसके आवेदन मतलब कि इंटरव्यू कब चलेंगे, तो दोस्तों यहां पर आप नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो इंटरव्यू होने वाला है, वो इंटरव्यू की जो डेट है 7 फरवरी से 13 फरवरी तक, ठीक है। तो 7 फरवरी से 13 फरवरी तक आपका इंटरव्यू चलेगा। अलग अलग डेट पे अलग अलग पोस्ट के लिए इंटरव्यू लिए जाएंगे। यहां से आप जो है नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप यहां पर क्लिक करेंगे कुछ ही सेकंड में आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर साफ साफ बताया गया है कि इंडियन नेशनल्स मेल फीमेल से ये आवेदन मांगे जा रहे हैं, यानी कि पूरे भारत के लिए वैकेंसी है, ऑल ओवर इंडिया की ये जॉब है। तो इंडिया के किसी भी स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये जो वैकेंसी है अहमदाबाद एयरपोर्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट है, कितनी वैकेंसी है, और यहाँ पर दोस्तों आपको एड्रेस भी दिया गया है। ये पूरा का पूरा एड्रेस है, आपको इसको कॉपी कर लेना है या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट डाउन भी कर सकते हैं। इसी एड्रेस पर आपको इन डेट्स पे जाना है। 7 से 8 फरवरी को इस पोस्ट का इंटरव्यू लिया जाएगा, वहीं 7-8 को यहाँ पर भी इसका इंटरव्यू लिया जाएगा। टाइमिंग आप देख सकते हैं सुबह 9:30 से दोपहर के 12:30 बजे तक आपका इंटरव्यू चलेगा। तो हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग डेट्स यहाँ पर मेंशन कर रखी है, टाइमिंग भी यहाँ पर मेंशन किया गया है जो आप चेकआउट कर सकते हैं। और स्टेशन कहाँ का दिया गया है वो है अहमदाबाद का, ठीक है। तो अहमदाबाद में ही आपका यहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है, तो जरूर अहमदाबाद में इंटरव्यू के लिए जाइएगा, ठीक है।
अब एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहां से मिलेगा वो आपको बताते हैं। आपको सिंपली करना क्या है, इसी नोटिफिकेशन के नीचे आपको जाना है, आपको जस्ट स्क्रॉल डाउन करना है। और दोस्तों उससे पहले आप देख सकते हैं सैलरी के बारे में भी यहाँ पर जानकारी है और एज लिमिट आप देख सकते हैं मैक्सिमम 50 साल तक की यहाँ पर मेंशन की गई है। आपको नीचे जाना है और यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा नीचे जाने पर, और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, अप्लाई कैसे करना है, पूरी लिस्ट यहाँ पर है। डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट यहाँ पर आपको दे रखी है, फोटोकॉपीज आपको लेके जानी है यहाँ पर, साथ ही साथ एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में आपको वहां पर सबमिट करना है फोटोकॉपीज को, जो कि अटेस्टेड होनी चाहिए, ठीक है। ओरिजिनल जो है आपको वो भी लेके जाना है, लेकिन वो आपको अपने पास ही रखने हैं, सिर्फ आपको क्रॉस चेक करने के लिए वहां पर दिखाने होंगे, बाकी वो ओरिजिनल आपके पास ही रखने हैं आपको, ठीक है। नीचे आप जाते जाइए, यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। ये आ गया एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। दोस्तों इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर एड्रेस दिया गया पूरा का पूरा, आपकी कलर पासपोर्ट और फोटोग्राफ लगानी है, आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, स्टेशन कौन सा है, जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट का नाम आपको यहाँ पर देना है, आपका स्टेशन क्या है, आप यानी कि सेलेक्ट करना है स्टेशन, यानी कि यहाँ पर आपको अहमदाबाद लिखना है, ठीक है, अहमदाबाद आपको यहाँ पर लिखना होगा। उसके बाद आपका पूरा नाम क्या है, जैसे फर्स्ट नेम है, सेकंड नेम है, उसके बाद थर्ड नेम आपका क्या है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। और दोस्तों अगर आपके पास में एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का रजिस्ट्रेशन है तो येस कर दीजिएगा, अदरवाइज आप इसे नो भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके पिताजी का नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी, आपका स्टेशन क्या है जहां पर आप रहते हैं वो नजदीक स्टेशन क्या है, आपका बर्थ प्लेस क्या है वो मेंशन यहाँ पर करना है। उसके बाद आपका पूरा एड्रेस यहाँ पर देना है, पिन कोड, स्टेट क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है, जेंडर क्या है, मेल है या फीमेल है। उसके बाद आपकी शादीशुदा स्थिति है या कंवारे हैं, वो सारी जानकारी आपको देनी है। अनमेरिड है, मैरिड है, डाइवोर्सी है, विडो है, सारी जानकारी आपको देनी है। नेशनलिटी क्या है, रिलीजन क्या है, मदर टंग क्या है, आपकी लोकल लैंग्वेज आप क्या बोलते हैं वो मेंशन करना है। पैन कार्ड नंबर डालना है, आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद में आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, SC, ST या OBC या EWS या जनरल, वो आपको यहाँ पर राइट मार्क करना है। बाकी आप क्रॉस भी कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी आपको देनी है, आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में आपको जानकारी देनी है। और दोस्तों आपको कौन कौन सी लैंग्वेज बोलना, लिखना, पढ़ना आती है वो यहाँ पर आप राइट मार्क कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपको इंग्लिश बोलना आती है, पढ़ना आती है, लिखना आती है तो राइट लगा दीजिएगा। अगर आपको हिंदी बोलना नहीं आती है तो क्रॉस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल बता रहा हूं, आती है तो आप राइट लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप जो है राइट का मार्क कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे आप आएंगे तो अगर आपका कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो वो आप मेंशन कर सकते हैं, अदरवाइज उसे आप खाली छोड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपके पास कोई लाइसेंस है लाइट मोटर व्हीकल का, हैवी मोटर व्हीकल का, तो आप यहाँ पर जानकारी दे सकते हैं। डिमांड ड्राफ्ट जब भी आप बनाएंगे तो उसकी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देनी होगी और नीचे आपको पूरी लिस्ट मिलेगी कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लगा करके भेजना चाहते हैं, यहाँ पर पूरी लिस्ट है। उसके आगे आपको राइट मार्क करना है। जैसे कि मान लीजिए आप एप्लीकेशन फॉर्म भेज रहे हैं, उसका राइट लगा दीजिए। स्कूल का लिविंग सर्टिफिकेट दे रहे हैं, 10वीं की मार्कशीट दे रहे हैं, 12वीं की मार्कशीट दे रहे हैं, जो है अगर नहीं है बाकी की तो आप क्रॉस कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार आपको यहाँ पर मार्क करने होंगे।
उसके बाद यहाँ पर फॉर्म में आपको सिग्नेचर करना है, डेट डालनी है, फॉर्म को आपको इंटरव्यू के समय लेकर के सबमिट करना है। इस प्रकार आपको इस वैकेंसी के लिए सिलेक्शन पाना है। तो इसी प्रकार नई जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप किस सिटी से इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट करके सिटी का और अपना नाम जरूर मेंशन कीजिएगा, ताकि आपके सिटी के आसपास की वैकेंसी की अपडेट आपको सबसे पहले दी जा सके। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.